नमस्कार व्यूअर्स, आप सबको मेरे चैनल में स्वागत है। व्यूअर्स, नववर्ष की ढेरों शुभकामनाएँ आप सबको। मैं ईश्वर से तहे दिल से प्रार्थना करता हूँ, मेरे तमाम व्यूअर्स का नया साल 2019 बहुत मंगलमयी और खुशियों से भरा रहे। व्यूअर्स, आज की वार्ता फोकस्ड है प्राचीन लाल किताब के ऊपर। आखिर ज्योतिष के अंदर लाल किताब इतना इम्पोर्टेंस क्यों रखता है? ये लाल किताब आखिर क्या चीज़ है जिससे लोगों को काफ़ी राहत और लाभ मिलता है और इसकी काफ़ी मान्यताएँ हैं। मैं बता दूँ व्यूअर्स, मूल रूप में उर्दू फारसी भाषा में लिखी गई लाल किताब अपनी सटीक फलादेशों एवं अनिष्ट ग्रहों की जटिल समस्याओं से मुक्ति दिलाने के लिए सरल एवं अचूक उपायों के कारण आज संपूर्ण विश्व में ज्योतिष शास्त्र की सर्वाधिक विश्वसनीय पुस्तकों में से एक मानी जाती है। कहते हैं, इसमें जो उपाय ग्रहों के लिए बताए गए हैं, उनका पालन करने से जीवन में सुख, समृद्धि, शांति और उन्नति देखने को मिलता है। लाल किताब का आधारभूत सिद्धांत है कि अनंत ब्रह्मांड में सर्वशक्तिमान ईश्वर की सत्ता व्याप्त है। हमारे सारे जीवन की क्रियाकलापों पर सौर मंडल के नौ ग्रहों का शक्तिशाली प्रभाव पड़ता है। लाल किताब के अनुसार बुध ग्रह विस्तार या व्यापकता का प्रतीक है। राहु बुध का सहयोगी और मित्र आकाश।
सूर्य को लाल किताब में प्रकाश कहा गया है, शनि को अंधकार, गुरु को हवा, शुक्र को पाताल, केतु को शुक्र का सहयोगी मित्र पाताल, चंद्रमा को धरती और मंगल को सितारा। ग्रहों का ये प्रभाव मनुष्य के जीवन की काया पलट देती है। इसका वर्णन लाल किताब में दिया हुआ है। कई उपाय ऐसे बताए गए हैं जिससे मनुष्यों को बहुत लाभ मिला है और आगे भी मिलेगा। लाल किताब का कहना है, ग्रहों के प्रभाव को उपायों के द्वारा टाला जा सकता है, दूर किया जा सकता है। इसी के निमित्त लाल किताब की रचना हुई है। लाल किताब के उपायों का प्रयोग करने से निश्चित रूप से राहत मिलती है। कुंडली में स्थित युति, दृष्टि आदि के आधार पर ग्रह अपना शुभाशुभ फल देते हैं। ग्रहों की अशुभता से अनिष्ट होते हैं, अतः अनिष्ट निवारक उपाय चुनने के लिए सर्वप्रथम कुंडली निर्माण पर विचार करते हैं, क्योंकि यही प्रक्रिया कुंडली परीक्षा से शुरू होती है। कहते हैं कि बहुत लोग ऐसे भी हैं जो लाल किताब की चर्चा करने और सुनने वाले इसे केवल एक टोटका कहते हैं। निसंदेह लाल किताब में टोटकों की तरह ही वर्णन किया गया है। ये केवल टोटका ही नहीं बल्कि और भी बहुत कुछ है ज्ञान का भंडार। लाल किताब ने बड़ी चतुराई से मानवीय गुणों को टोटकों के साथ गूंथा है। विभिन्न प्रकार के अनिष्ट निवारण जो उपचार दिए हैं, उनकी प्रत्येक सूची में इन नैतिक गुणों में से एक दो को शामिल कर लिया गया है। अनिष्ट निवारण के लिए जो जातक टोटके करेगा वो इन पर भी अमल करेगा। फलतः टोटकेकर्ता का अनिष्ट निवारण होने के साथ साथ आत्मसंस्कार भी होगा, यानी एक पंथ दो काज। फिर व्यक्ति के सुधार से समाज का भी सुधार होता है।
लाल किताब एक ऐसा प्रमाणिक ज्ञान का भंडार है जिससे आप तमाम श्रोताओं को जो ग्रहों से पीड़ित हैं, विवाह में देरी, विवाह का टूटना, स्वास्थ्य का ठीक ना जाना, नौकरी ना लगना, बिजनेस में उन्नति ना होना, घर में अशांति होना या किसी भी प्रकार की ग्रह जनित समस्याओं से पीड़ित हैं, उनके लिए अचूक वरदान है। अतः लाल किताब एक वरदान है जीवन की यात्रा को आरामदायक बनाने के लिए। आखिर लाल किताब का मूल आधार क्या है? मैं बता दूं मित्रों, संसार के अनेक विद्वानों ने लाल किताब को यद्यपि ज्योतिष विषय की पुस्तक मानी है, परंतु भारतीय ज्योतिर्विदों का मानना है कि इसमें भारतीय ज्योतिष से हटकर भी कुछ भिन्नताएं हैं। जैसे भारतीय ज्योतिष में कुंडली में लग्न के अंक को कोई महत्व नहीं दिया गया है और लाल किताब के रचयिता ने लग्न में आने वाली राशियों के स्थान पर उन्हें ग्रहों की राशियों की उपस्थिति को महत्ता दी है, जो उन भावों के कारकों की है। लाल किताब के रचयिता ने पहले भाव को सूर्य का पक्का भाव माना है, दूसरे भाव को गुरु का, तीसरे भाव को मंगल का, चौथे को चंद्रमा का, पांचवें को गुरु का, छठे को केतु का, सातवें को शुक्र और बुध को, आठवें को मंगल और शनि का, नवें को गुरु का, दसवें को शनि का, ग्यारहवें को गुरु का और बारहवें को राहु का पक्का भाव माना है। मित्रों, इस प्रकार फलादेश करने के लिए ये मान लिया जाता है कि प्रत्येक कुंडली में चाहे उसकी लग्न कुछ भी हो, पहले भाव में मेष, दूसरे में वृष, तीसरे में मिथुन, चौथे में कर्क, पांचवें में सिंह, छठे में कन्या, सातवें में तुला, आठवें वृश्चिक, नवें में धनु, दसवें मकर, ग्यारहवें में कुंभ, बारहवें मीन राशि माना है। अतः हम देखते हैं भारतीय ज्योतिष के साथ साथ इसमें कुछ भिन्नताएं भी हैं जो मनुष्य जीवन के लिए बहुत लाभदायक है। लाल किताब के अनुसार हमारे सौरमंडल में नौ ग्रह भ्रमणशील हैं। इनका भ्रमण मात्रा से ही शुभाशुभ फल की प्राप्ति संभव है।
और जो उपाय लाल किताब में बताए गए हैं, वो मनुष्यों को बहुत लाभ पहुँचाने वाले उपायों में से हैं। व्यूअर्स, आज की वार्ता केंद्रित है लाल किताब में केतु ग्रह के शांति के लिए क्या उपाय करने चाहिए जिससे एक व्यक्ति को जीवन की यात्रा में सुख, समृद्धि, शांति और उन्नति मिले। लाल किताब का कहना है, केतु शुभता का स्वामी है। हर शुभ घटना का प्रतीक केतु होता है। शुभ यात्रा का देवता है। केतु को फारसी में दुम्ब और अंग्रेजी में ड्रैगन्स टेल कहते हैं। इसका वार रविवार की सुबह और रंग चित कबरा है। यह नापुसुंग ग्रह है। इसका कारक भाव छठा है लाल किताब के अनुसार। लाल किताब का कहना है, शुक्र राहु इसके मित्र हैं, चंद्र व मंगल इसके शत्रु हैं। इसकी आयु अस्सी वर्ष, काल इकतालीस वर्ष। ये समस्त ग्रहों से निर्बल है। केतु अगर किसी को अनिष्ट प्रदान कर रहा है तो लाल किताब ने निम्न उपाय बताए गए हैं। व्यूअर्स, आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। इससे आपको आशा करता हूँ जीवन की यात्रा में काफ़ी लाभ मिलेगा और सुख शांति से अपनी जीवन पूरा करेंगे। केतु यदि आपके जीवन में अनिष्ट कर रहा है, बाधाएँ आ रही हैं, उपाय नज़र नहीं आ रहा, तो लाल किताब कहता है, काले व सफ़ेद कुत्ते के बाल को लाकर दरवाजे के दाएँ और दबाएँ, पशुओं को गुड़ खिलाएँ, घर में चित कबरा कुत्ता पालें, चांदी की ठोस गोली अपने पास रखना लाल किताब के अनुसार बहुत शुभ और मांगलिक होता है। काला व सफ़ेद कंबल गरीबों को दान करने से संतान का कष्ट, नौकरी का कष्ट, विवाह का कष्ट एवं जीवन की समस्त कठिनाइयाँ, परेशानियाँ दूर हो जाती है।
कुत्ता पालें और उसकी सेवा करें। कबूतरों को दाना डालें। काले वस्त्र धारण करें। मस्तक पर केसर का तिलक लगाएँ। कन्याओं को मिष्ठान यानी कि मिठाई बांटकर उनके पैर छुएँ। कुत्तों को मीठी रोटी खिलाएँ, इससे काफ़ी लाभ होगा। गले में हमेशा काला धागा पहने। आटे में उड़द की दाल मिलाकर रोटी बनाकर कुत्ते को खिलाएँ। कन्याओं को भोजन कराने के बाद मिष्ठान खिलाएँ और उनके पैर छूकर आशीर्वाद लीजिए। नौकरी होगी, विवाह होगा, स्वास्थ्य, हेल्थ में सुधार होगा और लक्ष्मी आएगी। एक सप्ताह तक कुत्ते को मीठी रोटी खिलाएँ। कौए को सुबह सुबह दाना खिलाएँ। काली गाय और वृद्ध गाय की सेवा रोज करें। घर की अंधेरी कोठरी में सोने का पतरा दबाएँ। चांदी की थाली में शहद और चावल भरकर रखें। मिट्टी के करवे में शहद भरकर भूमि में दबाएँ। घर में कुत्ता पालने से केतु शुभ फल देने लगता है। ग्यारह मूली गरीबों को दान करें। मकान के दरवाजे के दाईं ओर नीम का पेड़ लगाएँ। कुत्ते को प्रतिदिन सेवा करें। पन्ना अथवा मूँगा अनामिका उंगली में पहने। काले तिल के लड्डू बनाकर लोगों को बांटें। कुत्ता पालें तथा उसे शहद मिला दूध पिलाएँ। तैतालीस वर्ष की आयु से पहले जमीन ना खरीदें।
मित्रों, ये प्राचीन लाल किताब जो मूल रूप से उर्दू और फारसी भाषा में लिखी गई थी, उसमें बताए गए केतु को शुभ करने के लिए, केतु को शांति करने के लिए, ताकि केतु आपके फेवरेबल रहे, उपाय थे। आशा करता हूँ मेरे तमाम व्यूअर्स को इन उपायों से जीवन की यात्रा को सुखद बनाने में काफ़ी लाभदायक और आराम मिलेगा। धन्यवाद व्यूअर्स, एक और नए वार्ता के साथ नए साल में फिर से आप सबसे मुलाकात होगी। नए साल की ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ।